नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चांदनी और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया। इन दिनों bhojpuri industry में तमाम तरह की फिल्में आ रही हैं, गाने आ रहे हैं और एल्बम आ रहे हैं और साथ ही साथ इन दिनों कई सारी ऐसी फिल्में आ रही हैं जिन्हें लेकर तरह तरह की बातें भी सामने आती हैं और कई सारे जैसे आपके फेवरेट सुपरस्टार्स हैं उन सभी को लेकर जो खबरें सामने आती हैं उन खबरों को कुछ और तरीके से तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है और जब पेश किया जाता है तो लोग उन खबरों को सिर्फ इसलिए देखना और सुनना पसंद करते हैं क्योंकि वो खबर उनके फेवरेट स्टार या फिर किसी सुपरस्टार से जुड़ी हुई होती है। लेकिन जब इन खबरों से पता चलता है कि उस खबर में कोई सच्चाई है ही नहीं या फिर उस खबर के पीछे सच्चाई कुछ और है तो लोगों को थोड़ी सी निराशा होती है। और ये खास खबरें जो है कई सारे ऐसे चैनल चलाते हैं सिर्फ इसलिए ताकि उन्हें व्यूज मिल सके और व्यूज मिलने के बाद से जब इस तरह से मतलब उन्हें तो फायदा हो जाता है लेकिन फैंस होते हैं, दर्शक होते हैं, उन्हें कहीं ना कहीं एक निराशा होती है, उन्हें पसंद नहीं आता और गुस्सा भी आता है कहीं ना कहीं। लेकिन इस खास खबर वायरल सच के जरिए हम आपके सामने आए दिन कोई ना कोई ऐसी खबर लेकर आते हैं जो कि इन दिनों काफी चर्चे में है, काफी वायरल हो रही है और साथ ही साथ अगर कहा जाए कि वो खबरें झूठ हैं तो वो पूरी तरह झूठ भी नहीं होती, लेकिन उनके पीछे की सच्चाई कुछ इस तरह की होती है कि उसे पेश करने का तरीका कहीं ना कहीं गलत साबित हो जाता है। लोग उस खास हेडलाइन से देखना पसंद करते हैं, फोटोज से देखना पसंद करते हैं, उस खबर को सुनना पसंद करते हैं, लेकिन जब बात आ जाती है उस खबर की सच्चाई की तो कहीं ना कहीं वो खबर गलत होती है। लोगों को ये जो खबरें होती हैं ये कहीं ना कहीं गुमराह करने की कोशिश करती हैं, लेकिन लोगों को इन सब खबरों से अगर पता चलता है कि इस खबर की सच्चाई कुछ और है तो उन्हें कहीं थोड़ी बहुत निराशा भी हाथ लगती है। और इस खास खबर वायरल सच में हम आपके सामने वही खास खबरें लेकर आते हैं जो कि इन दिनों काफी वायरल हो रही है, काफी ज्यादा चर्चे में है, लोग उसे देख रहे हैं, सुन रहे हैं और समझ रहे हैं, लेकिन उसके पीछे की सच्चाई बिल्कुल अलग है या फिर उसे वो पूरी तरह झूठ नहीं है। तो दोस्तों आज की इस खास खबर में हम आपके सामने ऐसी एक खास खबर लेकर आए हैं जो कि इन दिनों काफी चर्चे में है, वायरल हो रही है, लेकिन उसके पीछे की सच्चाई थोड़ी सी अलग है। तो चलिए फटाफट नजर डालते हैं उस खास खबर पर और देखते हैं कि क्या कुछ इन दिनों वायरल हो रहा है जिसके पीछे का सच थोड़ा अलग है।
इन दिनों bhojpuri industry में जहां तमाम तरह की फिल्में, गाने और एल्बम आते हैं, तो साथ ही साथ भोजपुरी के स्टार्स से जुड़ी हुई तमाम तरह की खबरें सोशल मीडिया पर वायरल होती रहती हैं। और हाल ही में सोशल मीडिया पर एक खास खबर सामने आई है। बता दें आपको कि इन दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफी तेजी से वायरल होती नजर आ रही है, जिसमें खेसारी लाल यादव सत्तू सानते हुए नजर आ रहे हैं। जी हाँ, खेसारी लाल यादव सतुआ सानते हुए नजर आ रहे हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं कि खेसारी लाल यादव काफी जमीन से जुड़े हुए इंसान हैं और उन्हें अपने बिहार की माटी काफी ज्यादा पसंद है और वो हमेशा ही देसी अंदाज में दिखाई देते हैं। बता दें आपको कि खेसारी लाल यादव की ये वीडियो काफी पुरानी है, लेकिन अब इस वीडियो को एक बार फिर से वायरल किया जा रहा है और साथ ही साथ ऐसा कहा जा रहा है कि खेसारी लाल यादव फिल्म के सेट पर अपने खाने में सत्तू सानते हुए नजर आ रहे हैं और सत्तू खाते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये वीडियो खेसारी लाल यादव की काफी पुरानी है। हालांकि ये वीडियो है तो उनके फिल्म के सेट की ही ऐसा कहा जा रहा है, लेकिन अगर इस वीडियो के बारे में बात करें तो खेसारी लाल यादव इस वीडियो में काफी अलग नजर आ रहे हैं, जैसा कि उनका अब का लुक काफी अलग है और इससे ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि ये वीडियो उनकी काफी पुरानी है, लेकिन इस वीडियो को दोबारा से वायरल किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि खेसारी लाल यादव अपने फिल्मों के सेट पर इस तरह नजर आए। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये यकीन बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ये जो वीडियो है काफी ज्यादा पुरानी है और खेसारी लाल यादव इस वीडियो में सत्तू सानते हुए नजर आ रहे हैं।
तो दोस्तों देखा जैसा कि आप लोगों ने कि इस खास खबर में क्या कुछ था। बता दें कि इस खास खबर में कुछ ऐसी खबर थी जो कि इन दिनों काफी वायरल हो रही है और इसके पीछे की सच्चाई कुछ और है। हालांकि पूरी तरह झूठ नहीं है, लेकिन फिर भी उसके पीछे की जब सच्चाई कुछ और है तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं इस खबर के जरिए सिर्फ व्यूज पाने की कोशिश की जा रही है, ना कि इन्फॉर्मेशन देने की। तो ऐसी ही तमाम तरह की खबरें bhojpuri industry में वायरल होती रहती हैं, जो कि लोग देखते हैं, सुनते हैं और समझते हैं, लेकिन उनके हाथ कुछ नहीं लगता सिवाय निराशा के। तो दोस्तों आज के इस खास प्रोग्राम में इतना ही, लेकिन अगली बार फिर होगी मुलाकात किसी ऐसी ही नई खबर के साथ जो कि काफी वायरल हो रही है, जिसके पीछे की सच्चाई कुछ और है या फिर वो पूरी तरह झूठ नहीं है। तो ऐसे में अब देखना ये भी काफी मजेदार होगा कि कई कई ऐसी खबरें आती हैं और कौन सी ऐसी खबर होती है जो कि इन दिनों चर्चे में है। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया।